Hi everybody, how are you? Hopefully you are good. हम सभी जानते हैं कि इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन करने के लिए किसी भी लैंग्वेज में प्रोनाउंसिएशन का अच्छा नॉलेज होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, सही उच्चारण लोगों पर अच्छा इम्पैक्ट डालता है, लोगों पर अच्छा असर डालता है, ठीक है ना। और हमारे कंट्री में इंग्लिश बोलने और सीखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम इसलिए भी ज़्यादा होती है कि एक तो ये कि इंग्लिश हमारी मदर टंग नहीं है, हमारी मातृभाषा नहीं है। दूसरे ये कि हमारे देश में इंग्लिश के प्रोनाउंसिएशन पर ज़्यादा ध्यान ही नहीं दिया जाता है, ज़्यादा केयर ही नहीं किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम प्रोनाउंसिएशन की सीरीज़ में पढ़ेंगे प्रोनाउंसिएशन ऑफ सी, कि सी का सही प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, सी का प्रोनाउंसिएशन कब सा होता है, कब का होता है और कब शा होता है, राइट। तो सी के सही प्रोनाउंसिएशन को जानने के लिए हम सी को दो भागों में डिवाइड कर लेते हैं। एक है हार्ड सी, जिसमें सी का प्रोनाउंसिएशन का होता है, का पढ़ते हैं, के की तरह होता है। और दूसरा है सॉफ्ट सी, जिसमें सी का प्रोनाउंसिएशन एस की तरह होता है, बोले तो सा की तरह होता है। अब देखिए रूल वन में क्या है, सॉफ्ट सी। सॉफ्ट सी का मतलब उसमें सी का उच्चारण एस की तरह होता है, सा की तरह होता है। कब सी का उच्चारण एस की तरह या सा की तरह होगा? When C is followed by E, I और वाई। मतलब फॉलोड बाय का मतलब होता है बाद में। जब सी के बाद में ई आई, आई आई या वाई आई, तो ऐसे में सी का जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो एस की तरह होता है या सा की तरह होता है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल दिया गया है, क्या दिया है यहाँ, सेंटर है। अब सी के बाद ई आया है, सी के बाद ई आया है, तो यहाँ पर सी क्या पढ़ा जाएगा, सा, सा। जैसे सेंटर, सेलिब्रेट, सर्टेन, पीस। अगला है जब सी के बाद आई आए, ठीक, जब सी के बाद आई आए आएगा तो सी को हम सा ही पढ़ेंगे, जैसे प्रिंसिपल, ठीक। अब ये प्रिंसिपल कौन वाला है, ये है प्रधानाचार्य वाला, या प्रिंसिपल का मतलब होता है मेन, प्रमुख। ये भी प्रिंसिपल ही है, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ये सिद्धांत वाला है। अब जैसे यहाँ पर सी के बाद आई आया है तो सी सा की तरह पढ़ा जाएगा, सिगार, सिगार। अब देखिए जब सी के बाद वाई आए तब भी सी को हम सा ही पढ़ेंगे, जैसे fancy, C C, fancy, fluency, decency, transparency, right. अब अगला रूल है rule number two, hard C. Hard C में सी का प्रोनाउंसिएशन के की तरह होता है, का, का पढ़ते हैं। का पढ़ेंगे when C is followed by A, O, U और अदर कॉन्सोनेंट, ठीक है। जब सी के बाद ए आई, ओ, यू या कोई कॉन्सोनेंट लेटर आए तो ऐसे में सी का प्रोनाउंसिएशन के की तरह होता है, मतलब का की तरह होता है, राइट।
लाइक कैट, कैट, अब सी के बाद ए आया है ना, तो हम का पढ़ेंगे, cat, can, coal, coffee, cut, cute, across, respect, respect, right. तो यहाँ पर सी का प्रोनाउंसिएशन के की तरह निकल रहा है, मतलब का की तरह। रूल नंबर थ्री है मिक्स वर्ड्स, मिक्स वाले मतलब ऐसे वर्ड जिसमें दो सी आए और दोनों सी का उच्चारण अलग अलग हो, एक का सा हो और एक का का हो, राइट। अब देखिए यहाँ पर देखिए ये लिखा है एक्सेस, एक्सेस, पहले सी, पहले वाले सी का उच्चारण का हो रहा है, का निकल रहा है। अब का क्यों? क्योंकि सी के बाद क्या आ रहा है, सी आ रहा है, और सी क्या है, एक कॉन्सोनेंट लेटर है। तो जब सी के बाद कोई कॉन्सोनेंट लेटर आता है तो सी का उच्चारण का होता है, एक्सेस, एक्सेस। अब ये का का, ये का बन रहा है और ये सा बन रहा है। अब सा ये क्यों होगा? क्योंकि सी के बाद ई आया है, और जब भी सी के बाद ई आएगा तो सी का प्रोनाउंसिएशन हम सा की तरह करेंगे, एक्सेस। यहाँ भी कंसील, पहले वाले सी को हम का पढ़ेंगे और दूसरे वाले सी को सा पढ़ेंगे, कंसील, वैक्सीन, ठीक है ना। अब देखिए ये सी है तो सी के बाद सी आ रहा है जो कि एक कॉन्सोनेंट लेटर है, इसलिए यहाँ पर सी को का पढ़ेंगे, जबकि जो दूसरा वाला सी है उसके बाद आई आ रहा है, इसलिए इस सी को हम क्या पढ़ेंगे, सा पढ़ेंगे। वैक्सीन, वैक्सीन, रिसाइकल, रिसाइकल, ठीक है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। अब देखिए रूल नंबर फोर है, जब सी के बाद आई ओ यू एस या सी आई ए एन या सी आई ए एल आए तो ऐसे में जो सी होता है इस सी का उच्चारण शा की तरह होता है, एस एच की तरह होता है, शा की तरह होता है, ठीक है ना। जैसे प्रेशस, प्रेशस, अब सी है, सी के बाद आई ओ यू एस आया है तो जो सी का उच्चारण होगा वो शा की तरह होगा। Precious, magician, magician, official, special, ठीक है। अब देखिए, अब, अब इंग्लिश में अगर एक्सेप्शन ना हो, अपवाद ना हो तो बात ही अधूरी है। तो यहाँ भी बहुत सारा अपवाद है, बट एक जो सबसे ज़्यादा फेमस एक्सेप्शन है वो है सॉकर। सॉकर, अब तो डबल सी है तो यहाँ पर एक का होना चाहिए, एक सा होना चाहिए, बट ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो दोनों सी है वो का ही पढ़ा जाएगा, इसलिए जो है इसको हम क्या पढ़ेंगे, सॉकर। सॉकर ये एक्सेप्शन वाला वर्ड है, राइट है।
तो ये आपका था Pronunciation of C कि सही C का सही Pronunciation होता क्या है, कब C को हम का पढ़ते हैं, कब का पढ़ते हैं, कब सा पढ़ते हैं और कब शा पढ़ते हैं, राइट। तो I hope अब ये आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि C का Pronunciation कब का होता है, कब सा होता है और कब शा होता है, राइट। तो Pronunciation की सीरीज़ में मिलते हैं किसी और नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, thank you.